जरा सोचो एक आदमी पेट्रोल पीकर बहुत जादा ताकतवर हो जाए लेकिन चीजें जैसी दिख रही है उतनी सीधी है नहीं कहानी की शुरवात होती है एक स्पेस्शिप से जो सीधा जाकर कोरिया में क्रैश हो गई पेस्शिप एक नदी में डूबी और अचानक नदी से एक नंगा आदमी बाहर निकला इसके बाद हम मैंजी नाम के एक आदमी को देखते हैं जो अपनी पतनी सोही के साथ नाश्ता तयार कर रहा था उनकी हाल ही में शादी हुई थी और दोनों खूब मजे लूट रहे थे मैंजी काफी अच्छा सुन्दर और मेहनती है इसलिए सोही खुद को दुनिया की सबसे खुश किसमत लड़की समझती है एक दिन सुभा नाश्ता करते हुए मैंजी ने कहा कि वो आज राट डिनर के समय तक घर नहीं पहुँच पाएगा सोही ने पूछा तुम सच में काम के लिए भाहर जा रहे या कुछ और बात है इतनी तारीफ सुनकर वो लड़की भी कहने लगी बस ना मेरा बॉइफरेंट भी बहुत अच्छा है क्या हो गया इसके बाद सेरा नाम की दूसरी लड़की की बात छिड़ गई सेरा के बारे में अफवा थी कि उसने अपने पिछले पती को मार डाला था क्योंकि उसका बाहर चकर चल रहा था फिर रात को सोही घर देर से लोटी तब तक मैंजी सो चुगा था सोही को उसके हाथों पर कुछ निशान दिखे और तभी उसके फोन पर किसी का call आया फिर सोही ने अपने पती का फोन देखा तो उसमें कई messages मिले एक message में लिखा था कि वो शुकरवार को किसी से मिलने वाला है ये पढ़कर सोही को शक हो गया कि कहीं मैंजी का कोई चक्कर तो नहीं चल रहा अगली सुभा सोही ने मैंजी को शुकरवार के दिन उसके साथ एक फंक्शन में चलने को कहा लेकिन मैंजी ने काम का बहाना करके बाट टाल दी अब सोही का शक और बढ़ गया कि उसकी नाक के नीचे उसका पती उसे धोखा दे रहा है आखिरकार सोही डॉक्टर जैंग नाम के एक प्राइवेट जासूस से मिली वो चाहती थी कि जैंग उसके पती का पीछा करके पता लगाए कि सच में उसका कोई चक्कर है या नहीं इसके बाद डॉक्टर जैंग काम पर लग गया और हर जगा मैंजी का पीछा करने लगा आखिरकार उसने सोही को मिलकर बताया कि मैंजी उसे धोखा तो दे ही रहा है और इसके अलावा उसकी कुछ अजीवों करीब आदते भी हैं मैंजी अपना जादातर वक्त कलब्स, चिम्स और गॉल्फ कोर्सेज पर बिताता था वो हर रोज नई लड़कियों के साथ घून कर गुल्छर्रे उडाता है और तो और वो हर सुभा बहुत सारी वाइन पीता था डॉक्टर जैंग ने बताया कि मैंजी की तो पहले भी तीन चादी हो चुकी है और उसकी तीनों पत्निया या तो गुम शुदा है या फिर मर चुकी है लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली बात तो ये थी कि मैंजी छिपकर पेट्रोल पीता था ये सब सुनकर सोही का दिल तूट गया और वो रोती हुई वहाँ से चली गई उस राद सोही ने एक चाकू से मैंजी का काम तमाम करने की कोशिश की लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा पाई आखिरकार वो अपनी पुरानी दोस्त सेरा से मिलने पहुँची उसने सेरा से कहा कि वो अपने धोखे बाज पती को मारना चाती है सेरा की खुद की चार शादियां तूट चुकी थी और उस पर अपने पिछले पती को मारने का इलजाम भी था उसने कहा कि हाला कि उसने अपने पिछले पती को नहीं मारा लेकिन फिर भी उस कमीने का मरना बनता था ये सारे मर्द एक जैसे होते हैं अगले दिन सोही एक बार फिर से डॉक्टर जैंग से मिली और जासूस ने बताया कि उसके हिसाब से तो मैंजी इस दुनिया का है ही नहीं। वो किसी और ग्रह से आया है और वहां के लोगों को the unbreakables कहा जाता है। ये लोग धर्ती पर भेज बदल कर इंसानों के साथ रह रहे हैं। ये इंसानों से शादी करके विल्कुल इंसानों जैसा जीवन बिताते हैं ताकि इन पर किसी को शक ना हो। जब सोही को उसकी बातों पर यकीन नहीं हुआ तो डॉक्टर जैंग उसे पेट्रोल पंप पर ले गया जहां सोही ने अपनी आँखों से मैंजी को पेट्रोल पीते हुए देखा। ये देख कर उसकी आँखें खुली की खुली रह गई। उधर एक्सकॉम में सरकार की एक खुफिया मीटिंग चल रही थी जिसमें साइन्टिस्ट, सरकार और पुलीस के कुछ आदमी शामिल थे। इन लोगों का मकसद है एलियन्स को पकड़ना, जो इंसानों के साथ रहकर इंसानों का डियन ने इखटा करके उनमें वाइरस पहला रहे हैं। इसके लिए उन्हें एलियन लीडर मैंजी तक पहुँचना होगा ताकि इंसान जाती को बचाया जा सके। उधर डरी होई सोही अपने घर पहुची और उसने फ्रिज में से पानी पिया। लेकिन मैंजी ने पहले ही पानी में जहर मिला रखा था, इसलिए उसे पीते ही सोही जमीन पर गिर पड़ी। कुछ देर बाद मैंजी वहाँ आया और सोही को बेहोश देखकर खुश हो गया। उसने तुरंट सोही के दोस्तों को खबर कर दी ताकि किसी को उस पर शक न हो। वो जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर गए जहां डॉक्टर ने बताया कि सोही मर चुकी है। उसकी सारी सहेलियां रोने लगी और मैंजी भी बेचारा बनकर नाटक करने लगा। लेकिन अचानक सोही जाग गई और उसने नीले रंग का जहर थूप दिया। अब मैंजी का ब्लान चौपट हो चुका था लेकिन वो सोही को जिंदा देखकर खुश होने का नाटक करने लगा। इसके बाद मैंजी ने दुकान पर जाकर एक और जहर खरीदा ताकि वो सोही को खत्म कर सके। वही पुलीस भी उनका पीछा कर रही थी और उन्होंने दुकान के बाहर मैंजी की तस्वीरे ले ली। शाम को मैंजी अपने एलियन दोस्तों से मिला और उन्हें सोही को मारने के प्लान के बारे में बताया। उसने उन सब से सोही की लाश को ठिकाने लगाने में मदद मांगी। दूसरी तरफ सोही सेरा के साथ मिलकर मैंजी को मारने का प्लान बनाने लगी और उसे डॉक्टर जैंग से भी मिलवाया। वो तीनों मैंजी को तेज बिजली के जटके देकर मारना चाहते थे। अगर उनका प्लान फेल भी हो गया तो डॉक्टर जैंग के पास एक और प्लान था। उसने एक खास इंजेक्शन बनाया था जिससे एलियन्स को मारा जा सकता है। लेकिन अभी तक उसने इसे टेस्ट नहीं किया था। वाह तुछ जादा ही भगवान भरोसे नहीं हो रही है। फिर वो तीनों सोही के घर पहुँचे और प्लान को अंजाम देने में जुट गए। डॉक्टर जैंग ने बात्टब में तेज बिजली की किरने लगा दी और उसका रिमोट निकाला जो की एक आम लाइटर जैसा दिखता है। उसी वक्त घंटी बजी और उन तीनों को लगा कि मैंजी घर वापस आ गया है। इसी लिए सेरा और डॉक्टर जैंग फटाफट बात्रूम में चिप गए। लेकिन दर्वाजे पर तो सोही की दोस्त बंदूक लिए खड़ी थी। वो अपने बॉइफ्रेंड ब्रॉकली को ढूंड रही थी जो असल में डॉक्टर जैंग ही है। उसने पूरे घर की तलाशी ली और देखा कि बात्रूम का दर्वाजा अंदर से बंद है। उसने गुस्से में दर्वाजा तोड डाला लेकिन वहाँ तो सेरा हलकी हो रही थी। बेचारी शर्मिंदा होकर बाहर आ गई। असल में डॉक्टर जैंग तो बास्टब में परदे के पीछे चिपा हुआ था। उधर लिविंग डूम में उसने सोही को बताया कि उसका बॉइफरेंड शायद उसे थोखा दे रहा है। फिर उसने एक सिगरेट निकाल ली लेकिन उसके पास लाइटर नहीं था। इसलिए उसने वो लाइटर जैसा दिखने वाला रिमोट उठा लिया। जैसे ही उसने बटन दबाया डॉक्टर जैंक को जोरदार बिजली का जटका लगा। तीनों लड़कियां डर के मारे बातरूम की ओर भागी और उन्होंने देखा कि डॉक्टर जैंक तो मर चुका था। सोही ने उसकी मौत का जिम्मेदार यैंक सून को ठहराया क्योंकि उसने ही बटन दबाया था। लेकिन सोही ने कहा कि कोई किसी से कुछ नहीं कहेगा और सब मिलकर डॉक्टर जैंक की लाश को चिपाएंगे। उन्होंने लाश को मैंजी की अलमारी में छिपा दिया और तब ही मैंजी घर लोटाया। दरसल आज उसका जनम दिन भी था तो सोही कहने लगी जाओ न बाबु ना हाके आओ ऐसे बिना नहाई केक निगाटते। ठीक है। जब वो बास्टब में था तो सोही ने बाहर से बटन दबा दिया। मैंजी को बिजली का जटका तो लगा लेकिन उस पर कोई असा नहीं हुआ। जब लड़कियों ने उसे जिन्दा देखा तो उनकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। लेकिन उन्होंने का कि ये तो बस एक प्रैंक था। और इसके बाद सब मिलकर केक काटने लगे। अभी सोही ने मैंजी को वाइन पीने को कहा जिसमें उसने पहले से जहर मिला रखा था। उसी वक्त तलाम बजने लगा कि अलमारी में कुछ है तो मैंजी तलाशी लेने पहुँचा। तीनों लड़कियां भी डरी हुई उसके पीछे आ गई। जैसे ही उसने अलमारी खोली उसमें से डॉक्टर जैन निकला जो अब तक जिन्दा था। मैंजी को लगा कि वो एक चोर है और उसने उसे मार कर बेहोश कर दिया। सोही को लगा कि अब तो शाय डॉक्टर मर गया। इसलिए उसने मैंजी से डॉक्टर को दफनाने को कहा ताकि वो पकड़े न जाएं। उधर से मैंजी के एलियन दोस सोही की लाश को ठिकाने लगाने आ पहुंचे लेकिन यहां तो कुछ और ही गड़बर चल रही थी। इसलिए उन्होंने कहा हम तो भाई का जनम दिन बनाने मैंजी ने उन्हें वाईन पीने भेज दिया और खुद लड़कियों के सार डॉक्टर को दफनाने चला गया। जैसे ही मैंजी ने जमीन खो दी, सोही ने पीछे से उसके सर पर कुलाड़ी मार कर उसे डॉक्टर के साथ वहीं दफना दिया। आखिरकार उन तीनों ने चैन भाग सकता था। इसी चक्कर में गाड़ी का एकसिडेंट हो गया और इस जब के बीच मैंजी भी एक पहाड़ से नीचे जा गिरा। जब लड़कियों को मैंजी की लाश नहीं मिली तो वो वापस सोही के घर लोट आई। लेकिन वहाँ तो मैंजी के सारे इलियन दोस्त मर लगा दिया कि सर ये तो हमारी पती हैं जो शरापी कर बेवोश हो गए हैं पी अकड़ कहीं के। आखिरकार उन तीनों को पुलीस स्टेशन ले जाया गया। पुलीस डॉक्टर जैंग को भी वहाँ ले आई क्योंकि उन्हें लगा कि वो आवारा घुम रहा है। असल में ब पुलीस स्टेशन गया और सोही और उसकी सहेलियों को छोड़ा कर अपने साथ ले आया। गाड़ी में मैंजी ने नाटक किया कि उसे तो कुछ भी याद नहीं है। लेकिन थोड़ी देर बाद कहने लगा उन तीनों को पड़े प्यार से मारेगा। मस्ती के साथ। अचानक सेरा ने अपना चाकू निकाल कर उसके सर पे दे मारा। इससे गाड़ी एक बार फिर पहाड से नीचे गिरी लेकिन सोही, सेरा और यैंग सुन जिंदा बच गई। वो तीनों जल्दी से गाड़ी से निकल कर भागी। कुछ देर बाद मैंजी उठा और चाकू अब भी उस समी शक्तियों से ओफिसर्स को धूल चटा दी। अभी डॉक्टर जैंग ने सोही को अपना बनाया इंजेक्शन थमा दिया। सोही ने पीछे से मैंजी को इंजेक्शन लगा दिया और अचानक वो कुछ देर के लिए वहीं जम गया। डॉक्टर जैंग के इंजेक्शन ने के साथ कहानी खत्म हो गई। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में।